विश्व भर में फैली नोवल कोरोना वायरस की बीमारी को मात देने में सरकार की मदद करें। आप सभी से अनुरोध है कि भारत सरकार द्वारा लागू किए गए lockdown को गंभीरता से फॉलो करें। इसके अधीन आए सभी आदेशों का पालन करें। हम एकजुट होकर ही इस बीमारी को हरा सकते हैं। घर में रहें, स्वस्थ रहें।
सरसों का तेल सिर्फ खाने के लिए नहीं बल्कि शरीर के कई तकलीफों को दूर करने में भी काम आता है। किडनी की बीमारी में भी सरसों का तेल आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। नमस्कार, स्वागत है आपका कर्म Ayurveda के YouTube channel में, जहां आप किडनी की बीमारी और उसके आयुर्वेदिक उपचार से जुड़ी सभी तरह की जानकारी आसानी से पा सकते हैं। किडनी की बीमारी में हमारे एक्सपर्ट्स आपको mustard oil यानी सरसों के तेल के प्रयोग की सलाह देते हैं, क्योंकि अन्य तेल और रिफाइंड आपके लिए नुकसानदायक हो सकते हैं और सरसों के तेल के कई ऐसे फायदे होते हैं जो आपके स्वास्थ्य को सुधारने में आपके लिए सहायक होते हैं। आज इस वीडियो में हम उन्हीं फ़ायदों के बारे में बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल की सभी नोटिफिकेशंस और अपडेट्स अपनी स्क्रीन पर पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। चलिए बिना समय गवाए हम सरसों के तेल के फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। पहला है, सरसों का तेल दर्द निवारक होता है। जोड़ों का दर्द, मांसपेशियों का दर्द एवं गठिए के दर्द में सरसों के तेल का इस्तेमाल सदियों से भारत में होता आ रहा है। सरसों के तेल में ओमेगा थ्री fatty acid पाया जाता है, जो एक बहुत ही बेहतरीन एंटी इंफ्लेमेटरी तत्व होता है और ये दर्द निवारक माना जाता है। सरसों के तेल में लहसुन को गर्म करके यदि आप निरंतर अपने शरीर की मालिश करते हैं तो रक्त का प्रवाह बाधित नहीं होता और आपके शरीर के दर्द का निवारण भी होता है। सर्दी खांसी में भी आराम पहुंचाता है ये तेल। ठंड के मौसम में सर्दी खांसी एक आम समस्या है। इसके लिए लोग कई उपाय करते हैं, पर यदि आप रात में सोने से पहले सरसों के तेल में लहसुन को डालकर यदि अपने पूरे शरीर की अच्छी तरह से मालिश करते हैं तो यह आपके शरीर के तापमान को बढ़ा देता है और आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, जिसके कारण आपको सर्दी और खांसी खुद ब खुद ठीक होने लगती है। सिर दर्द जैसी परेशानियों में भी लाभदायक होता है सरसों का तेल। यदि आपके सिर में दर्द रहता है तो इसमें भी सरसों का तेल फायदेमंद है। सिर दर्द से निपटने के लिए आप सरसों के तेल को हल्का गर्म करें और उसे अपने बालों में लगाकर अच्छी तरह मसाज करें। सरसों के तेल के औषधीय प्रभाव से सिर दर्द में काफ़ी राहत मिलती है। अगला, भूख बढ़ाता है सरसों का तेल। सरसों का तेल पाचन तंत्र को स्वस्थ रखता है, आंतों की सफाई करने में सहायता करता है एवं मेटाबॉलिज्म रेट को बढ़ाता है, जिसके कारण आपका पाचन तंत्र तेजी से काम करने लगता है और आपकी भूख भी बढ़ जाती है। भूख बढ़ने के कारण आप जो भी खाते हैं आपके शरीर के अंग को लगता है और आपका शरीर ताकतवर एवं मजबूत बनता है।
अगला है सरसों का तेल प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। सरसों के तेल से आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है। इम्यूनिटी का मतलब होता है शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता, जो अनेक बीमारियों से शरीर की रक्षा करती है। त्वचा के लिए भी फायदेमंद होता है सरसों का तेल। सरसों के तेल में विटामिन सी और ओमेगा थ्री fatty acid पाए जाते हैं, जो आपकी त्वचा के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। Ayurveda में एक तरीका बताया गया है जिसमें आप सरसों के तेल की मदद से अपनी त्वचा को और भी ज़्यादा चमकदार बना सकते हैं। अगला है बालों को ये मजबूत करता है। बालों के लिए भी सरसों का तेल बहुत ही फायदेमंद है। सरसों के तेल में मौजूद ओमेगा थ्री fatty acid बालों को पोषण प्रदान करता है एवं झड़ने से रोकता है। सरसों के तेल को बहुत ही अच्छा एंटीबैक्टीरियल तत्व भी माना जाता है, जिसके कारण ये स्कैल्प में संक्रमण नहीं होने देता। यदि आप सरसों के तेल का इस्तेमाल अपने बालों पर करते हैं तो आपके बाल हमेशा स्वस्थ रहते हैं और आपको बालों से जुड़ी समस्या भी कम होती है। अगला अहम फायदा है सरसों का तेल हृदय को स्वस्थ रखता है। हृदय के लिए सरसों का तेल बहुत ही लाभकारी होता है। आपने अवश्य सुना होगा कि अधिक तेल का सेवन करना हृदय के लिए घातक होता है, पर सरसों के तेल के मामले में ये बात उल्टी है। इसमें मौजूद ओमेगा थ्री fatty acid और इसके औषधीय तत्व रक्त में मौजूद बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं और शरीर में ब्लड क्लॉटिंग नहीं होने देते, जिसके कारण आपका हृदय स्वस्थ रहता है और आपको हार्ट अटैक जैसी समस्याएं नहीं होती। आपको जानकर हैरानी होगी, पर जब तक भारत में हर घर में सरसों का तेल का सेवन किया जाता था, उस समय भारत में हार्ट अटैक की समस्या न के बराबर थी। पर जैसे ही विदेशी कंपनीज सोयाबीन का तेल लेकर आए, तब से भारत में हार्ट अटैक की संख्या लगातार ही बढ़ रही है। यदि आप भी हार्ट अटैक जैसी गंभीर बीमारी से बचना चाहते हैं तो आपको सोयाबीन के तेल का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए और इसकी जगह आप सरसों के तेल का सेवन करें, आप हृदय की बीमारियों से बचे रहेंगे। तो ये थे सरसों के तेल के फायदे, जिन्हें हम आपको अपने आहार में इस्तेमाल करने की सलाह देते हैं। इसकी सही मात्रा जानने के लिए आप एक्सपर्ट्स की राय ज़रूर लें। आप चाहें तो हमारे एक्सपर्ट से भी बात कर सकते हैं। हमारा हेल्पलाइन नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। आज के समय में मार्केट में काफ़ी नकली सरसों के तेल मिल रहे हैं, जो आपको फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा पहुंचाते हैं। इसीलिए कोशिश करें कि आप अच्छी क्वालिटी का सरसों का तेल ही बाज़ार में ख़रीदें। हमेशा सरसों कच्ची घानी का तेल इस्तेमाल में लाएं। रिफाइंड सरसों के तेल का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि रिफाइंड सरसों के तेल के औषधीय गुण खत्म हो चुके होते हैं और ये आपको ऊपर बताए गए फ़ायदे नहीं देती। यदि आप सोयाबीन के तेल का इस्तेमाल करते हैं तो आज से ही इस तेल का सेवन करना छोड़ दें, क्योंकि ये तेल हार्ट अटैक का एक बड़ा कारण है। आज से ही सोयाबीन के तेल के सेवन का तिरस्कार करके सरसों के तेल के इस्तेमाल को शुरू करें, आपका परिवार स्वस्थ रहेगा। यदि आप किडनी की बीमारी से जुड़ा सही उपचार ढूंढ रहे हैं तो हम मानते हैं कि किडनी की बीमारी का एकमात्र इलाज कोई है तो वो है कर्मा Ayurveda का आयुर्वेदिक इलाज। कर्मा Ayurveda आज भारत का सर्वश्रेष्ठ आयुर्वेदिक किडनी केंद्र है, जहां सिर्फ भारत से ही नहीं बल्कि विश्व भर से किडनी पेशेंट आकर अपना इलाज करवा रहे हैं।
हमारा पता और हमारे हेल्पलाइन नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। आप किसी भी वक्त हमें कॉल कर हमसे संपर्क कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हैं। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपका कोई सजेशन या सवाल है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों और परिजनों के साथ शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही वीडियो लेकर हम फिर हाजिर होंगे। हमारे सभी वीडियोस की अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।